एपिसोड नंबर 220 की स्टार्टिंग होती है और वान बाई यांग फेंग से कह रही होती है, चलो यांग फेंग अब मुद्दे पर आते हैं, तुम मुझसे यहाँ मिलने वापस क्यों आए? तब यांग फेंग उससे कहता है, दरअसल मैं यहाँ वापस इसलिए आया हूँ क्योंकि उस घटना के बाद मैं इसकी तलाश कर रहा था, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा था जब तक मुझे युंग झेंग ने यह सच्चाई नहीं बताई थी। फिर वान बाई हैरानी से कहती है, क्या युंग झेंग उसे ये कैसे पता चला? तब यांग फेंग उसके हाथों में मोबाइल देते हुए कहता है, क्योंकि वो व्यक्ति वही था जिसने मुझे ड्रग दिया था। और फिर वान बाई फोन चेक करती है जिसमें युंग झेंग ने मैसेज में लिखा हुआ होता है, यांग फेंग मैंने ही तुम्हें उस दिन ड्रग दिया था और मैं जानता हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ और वान बाई के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैं ये सब के लिए तुमसे माफी चाहता हूँ। और फिर यांग फेंग उसे मैसेज करता है, ये सब चल क्या रहा है? और वान बाई वो मैसेज पर चौंकते हुए कहती है, मैंने तो सोचा था कि हम अच्छे दोस्त थे, लेकिन आखिरकार उसने ऐसा क्यों किया? नहीं, वो इस सब के पीछे नहीं हो सकता। और फिर यांग फेंग वान बाई के हाथ से फोन लेते हुए कहता है, ये उसका आखिरी मैसेज था और इसके बाद मेरा उसके साथ कभी कांटेक्ट नहीं हुआ और मुझे युंग झेंग की कोई चिंता नहीं है, इसके बजाय मुझे इस बात का डर है कि उसके पीछे कोई है। और फिर वान बाई कहती है, तुम्हारा मतलब है कि युंग झेंग का किसी ने इस्तेमाल किया और उसे ये सब करने के लिए मजबूर किया। फिर यांग फेंग कहता है, हमारी दोस्ती के खातिर युंग झेंग हमारे साथ ऐसा कभी नहीं करेगा जब तक कोई उसे ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं करता, और युंग झेंग भी तब तक ऐसा नहीं करता जब तक उसके पास कोई और विकल्प ना हो। और मुझे इस बात की चिंता है कि जो इतने सालों से युंग झेंग के पीछे छुपा हुआ है वो हमारे साथ और भी बुरा काम जरूर करेगा। और फिर वान बाई हैरानी से कहती है, वो आदमी कौन हो सकता है जो युंग झेंग का इस्तेमाल हमारे खिलाफ कर रहा है, और क्योंकि वो प्रेसिडेंट है तो हर कोई उस पर दबाव नहीं डाल सकता जब तक युंग झेंग के लिए वो बहुत ही ज्यादा मायने नहीं रखता। और फिर यांग फेंग हैरानी से कहता है, हम उसके सबसे अच्छे दोस्त थे और उसके लिए हमसे बढ़कर कौन हो सकता है, और इसके बजाय मैंने कभी नहीं सुना कि उसका कोई क्रश था। फिर वन बाई कहती है, सही कहा। और तभी वो चौंकते हुए मन में कहती है, रुको, मैंने एक बार उसे हॉस्पिटल में लाल बुके के साथ जाते हुए देखा था और जब उसने कहा था कि वो किसी से वहाँ मिलने आया है, और अब मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है कि हॉस्पिटल में उसी मंजिल पर लू को भी एडमिट किया गया था, तो क्या वो लू हो सकती है जिससे युंग झेंग प्यार करता था, और क्या ये सब के पीछे लू ही है जिसने युंग झेंग का हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया? और यांग फेंग उसे ऐसा देख हैरानी से कहता है, वान बाई क्या हुआ, क्या तुम्हें कुछ याद आया? तब वान बाई उससे कहती है, यांग फेंग वो, और तभी यांग फेंग का फोन रिंग होने लगता है और फिर वो फोन उठाकर बात करता है और फोन कट हो जाता है और वो वान बाई से कहता है, वान बाई ये मेरी वाइफ थी और उसने मुझे घर बुलाया है। अब वान बाई उससे कहती है, तो यांग फेंग तुम्हें जल्द ही घर जाना चाहिए, उसे तुम इंतजार मत कराओ। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 220 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड subscribe जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।